नमस्कार प्यारे बच्चों, Mission Shikshan Samvad के अंतर्गत प्राथमिक_स्तर पर हिंदी विषय के लिए पढ़ाई से प्रतियोगिता तक में अनुच्छेद के प्रश्नों के उत्तर अब चुटकियों में खोजें। देखें वीडियो क्रमांक 42। आइए सीट क्रमांक 42 को पढ़ते और समझते हैं। प्रस्तुत है अनुच्छेद नंबर 1। एक राजा एक विरक्त संत के पास सत्संग करने जाया करता था। संत उसे प्रजाजनों के दुख दर्द में सहायता करने की प्रेरणा दिया करते थे। राजा सदाचारी था, परंतु राज्य और धर्म के अहंकार के कारण कई बार वह विद्वानों का अपमान कर देता था। संत को इसका पता चल गया। एक दिन राजा संत से बोला, महाराज, मेरे मन को पूर्ण शांति नहीं मिल पा रही है। कोई ऐसी कमी जरूर है जो मुझे परेशान रखती है। संत जानते ही थे कि अहंकार के कारण इसका मन अशांत रहता है। उन्होंने कहा, यदि मेरी बात मानने का वचन दो तो उपाय बता देता हूँ। उससे तुम्हारा एक दुर्गुण दूर हो जाएगा और परेशानी दूर हो जाएगी। राजा ने वचन दिया। संत ने कहा, कल से नगर में जाकर सात दिन तक विद्वानों व श्रेष्ठ जनों के घर से भिक्षा मांगो। सात दिन में तुम इसका चमत्कार देखोगे। राजा ने कहा, जिन लोगों को मैं दान देता हूँ उनके आगे हाथ पसारना तुम बहुत मुश्किल होगा। संत ने जवाब दिया, इसी प्रयोग से तुम दुर्गुण से मुक्त हो पाओगे। राजा ने विद्वान पंडितों व अन्य श्रेष्ठ जनों के द्वार पर पहुंचकर भिक्षा मांगी। उसका अहंकार पूरी तरह नष्ट हो गया। उसे शांति की अनुभूति होने लगी। आइए बच्चों, अब अनुच्छेद के प्रश्नों को हल करते हैं। पहला प्रश्न है, संत को किस बात का पता चल गया? तो इसका उत्तर ए सही है, वह विद्वानों का अपमान कर देता था। दूसरा प्रश्न है, सत्संग का संधि विच्छेद कौन सा सही है? तो इसका उत्तर सी सही है, सद धन संग। आइए बच्चों, अब तीसरा प्रश्न हल करते हैं। हाथ पसारना मुहावरे का अर्थ कौन सा नहीं है? तो इसका उत्तर डी सही है, तारीफ के लिए हाथ उठाना। चौथा प्रश्न है, राजा का खाली जगह पूरी तरह नष्ट हो गया। तो इसका उत्तर डी सही है, अहंकार। पांचवा प्रश्न है, अपमान का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? तो इसका उत्तर सी सही है, सम्मान। आइए बच्चों, अब अनुच्छेद दो को पढ़ते और समझते हैं।
एक समय चीता भारत के जंगलों में सिंह, बाघ और तेंदुए के साथ विचरण करते थे। मुगल सम्राट अकबर के पास एक हज़ार से अधिक पालतू चीते थे, पर पिछले पचहत्तर साल में यानी आज़ाद भारत की अब तक की पूरी अवधि में देश धरती पर सबसे तेज दौड़ने वाले स्थलीय जीव चीते से वंचित था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने बहत्तरवें जन्मदिन पर नामीबिया से आए आठ में से तीन नर और पाँच मादा को कूनो राष्ट्रीय उद्यान में छोड़ा। उन्नीस में जब देश में केवल आखिरी तीन चीते बचे हैं तो उनका भी शिकार कर लिया गया। यह दुर्भाग्य रहा कि हमने उन्नीस सौ बावन में चीतों को विलुप्त तो घोषित कर दिया, लेकिन उनके पुनर्वास के लिए सार्थक प्रयास नहीं हुआ। फिर पूरी योजना बनाई, वैज्ञानिकों ने शोध किया, वहाँ के विशेषज्ञ भी भारत आए। पूरे देश में चीतों के लिए सबसे उपयुक्त क्षेत्र के लिए सर्वे हुआ, जिसके बाद कूनो राष्ट्रीय उद्यान को चुना गया। जब अफ्रीका की उड़ान से आठ चीते भारत की ज़मीन पर उतरे, चीतों को नामीबिया से सात सौ सैंतालीस बोइंग विमान से में सवार किया गया और अगले दिन उन्हें उनके नए ठिकाने कूनो नेशनल पार्क में ले गए। बच्चों, अब अनुच्छेद के प्रश्नों को हल करते हैं। पहला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने खाली जगह जन्मदिन पर उद्यान में छोड़ा, तो इसका उत्तर बी सही है, बहत्तरवें। दूसरा प्रश्न है, कूनो राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो इसका उत्तर सी सही है, मध्य प्रदेश में। प्रश्न है, आठ चीते किस देश से आए? तो इसका उत्तर डी सही है, नामीबिया से। चौथा प्रश्न है, चीतों को कब विलुप्त तो घोषित कर दिया गया? तो इसका उत्तर सी सही है, उन्नीस सौ बावन में। पांचवा प्रश्न है, उद्यान की संधि विच्छेद क्या होता है? तो इसका उत्तर डी सही है, उत्धन यान। साथ आज की यह सीट यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।